दोस्तों geopolitics में बड़ा जरूरी होता है कि आप जब पंच कर रहे हैं तो अपने वजन के अनुसार करें। कनाडा वैसे तो दोस्तों फेदर वेट कंट्री है, लेकिन हैवी वेट के अनुसार पंच करने का प्रयास कर रहा था। नतीजा यह हुआ है कि India has effectively cut down Canada to size. दरअसल दोस्तों जी हां, जिसको अगर सरल हिंदी में बोलूं तो भारत ने कनाडा को उसकी हैसियत बताई है। हुआ क्या है दोस्तों, अगर आप देखें तो कनाडा की ओर से तो प्रधानमंत्री उसके आ गए ट्रूडो, फॉरेन मिनिस्टर आ गए और भारत के ऊपर उल जलूल आरोप लगा रहे हैं। लेकिन दोस्तों भारत की ओर से किसी भी मंत्री ने उनको देख के उनके तरफ उनको तवज्जो भी नहीं दी, उनका वैल्यू भी नहीं बढ़ाया। भारत की ओर से सारा काम जानते हैं कौन कर रहे हैं? हमारे डिप्लोमेट्स। जी हाँ दोस्तों, किसी मंत्री को कुछ नहीं बोलना। भारत के जो इन्वॉय थे, जिनको कहा गया था कनाडा छोड़ के, भारत के जो एम्बेसडर थे, हाई कमिश्नर थे, उनको कहा था कि वापस भारत आ जाइए। वो वापस भारत आने के पहले कनाडा के ही टीवी चैनल पर बैठ के कनाडा के ट्रूडो को जिस प्रकार से कच्चा चबाए हैं, ये अतुलनीय रहा है। जी हाँ दोस्तों, कनाडा में जाके कह दिया ये जो कैनेडियन आतंकवादी हैं, जी हाँ दोस्तों, उन्होंने साफ साफ कहा ये जो आतंकवादी हैं ये कैनेडियन नागरिक हैं, ये कैनेडियन आतंकवादी हैं, ये Canadian intelligence agency CSIS के लिए काम करते हैं। दोस्तों ट्रूडो को जिस प्रकार से ह्यूमिलिएट किया गया है कनाडा में, ट्रूडो वो video नीचे, यानी जी हाँ दोस्तों अगर आप देखें वो video हटवा चुका है, it has been taken down, video हट गया है। अगर आप भारत के नागरिक हैं तो आप चाह के भी वो video नहीं देख सकते। वैसे आपको यूट्यूब में मिल जाएगा, लेकिन कब तक वो नहीं मालूम। जी हाँ दोस्तों, Khalistani extremists Canada deep assets हैं कनाडा के, ऐसा साफ साफ कहा जस्टिन ट्रूडो ने सिंगल हैंडेडली भारत के साथ रिश्ते खराब किए, ये भारत के वापस आते हुए जो एम्बेसडर Verma जी थे उन्होंने कहा है। दोस्तों यहाँ पे जानने वाली बात क्या है, अगर आप ट्रूडो एडमिनिस्ट्रेशन की बात करें तो दुनिया को ये फ्री स्पीच डेमोक्रेसी का पाठ पढ़ाते हैं। जी हाँ, आपको याद होगा है ना, भारत में जब फार्म प्रोटेस्ट हुआ तो ट्रूडो सामने आए थे और सपोर्ट कर रहे थे फार्म प्रोटेस्ट को। हालांकि डब्ल्यूटीओ में भारत के किसानों के विपरीत वो स्टैंड लेते आए हैं हमेशा से, लेकिन भारत में फार्म प्रोटेस्ट हुआ तो हम किसानों के साथ हैं। वही ट्रूडो कोई नए नहीं है अपने इस प्रकार के पाखंड के लिए। मैं शुद्ध हिंदी पाखंड शब्द का प्रयोग कर रहा हूं, वरना बोलचाल की भाषा में आजकल हिपोक्रेसी के लिए बड़ा बढ़िया शब्द आ गया है, लेकिन मैं उसका प्रयोग नहीं करूंगा। तो उसी का कुछ अगर आप देखें तो दर्शन दिखाते हुए आपको याद होगा ट्रूडो ने पहले भी क्या किया था, फेडरल गवर्नमेंट ने उन सभी ट्रकर प्रोटेस्ट के खिलाफ इमरजेंसी प्रोविजन लगाया था। किसी ने पांच डॉलर भी यदि उस ट्रकर प्रोटेस्ट को पैसा दिया था तो उसका बैंक अकाउंट फ्रीज कर दिया गया था। ये ट्रूडो ने ओबामा से ही सीखा था। और ये बात करते हैं दुनिया में डेमोक्रेसी और फ्री स्पीच की, और अब वापस से वैसा ही ये फ्री स्पीच का जो पाखंड है ये सामने आ गया है, क्योंकि ये जो video है यदि आप देखना चाहें तो आपको देखने नहीं मिलने वाला। आप देख सकते हैं C T V news dot C A, Indian High Commissioner accuses Trudeau of destroying bilateral relationship.
एक्सेस डिनाइड। यह है दोस्तों इनका फ्री स्पीच का पाखंड। क्या है सब कुछ, आइए जरा डिटेल में देखते हैं। पर इससे पहले आगे बढ़े, एक जरूरी अनाउंसमेंट है दोस्तों आपके लिए। UPSC सीएसई का सब्सक्रिप्शन हम चौबीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में लाए हैं। आप देख सकते हैं दोस्तों, flat fifty percent off plus up to nine months free extension आपको हम दे रहे हैं। दोस्तों ये ऑफर तेईस अक्टूबर को खत्म हो जाएगा, तो इसका फायदा उठा लें। इस कीमत पे complete GS, complete CSAT, prelims test series, mains test series with evaluation आपको मिल रहा है, वन ऑन वन मेंटरशिप मिल रही है। ये सारा फायदा आपको एक साथ हो रहा है। तो जल्दी से नीचे दिए गए लिंक पे क्लिक करें, एनरोल करें और इस कोर्स का हिस्सा बन जाए। क्या हुआ है अगर आप देखें तो Indian high commissioner Sanjay Kumar Verma ji, जो कि करीबन तैंतीस चौंतीस साल का जिनको एक्सपीरियंस है, इन्होंने वापस भारत आने के पहले कैनेडियन news चैनल CTV को एक इंटरव्यू दिया, जिसमें पीएम ट्रूडो को ये कच्चा चबा गए हैं। क्या हुआ है दोस्तों, आइए जरा देखते हैं। देखिए यहाँ पे मैं जानबूझ के video नहीं दिखा रहा, क्योंकि कनाडा में जिस प्रकार से चल रहा है बहुत हाई चांसेस है वो कॉपीराइट स्ट्राइक मारेंगे, तो इसलिए मैंने कहीं भी video नहीं डाला है ताकि इस चीज का हम ध्यान रखें। तो यहां पर दोस्तों सबसे पहले तो इंटरव्यूअर ने कहा कि आपने तो Nijjar की हत्या करवाई है, तो इसमें उन्होंने साफ साफ कहा ऐसा कुछ भी नहीं है, कोई हत्या नहीं कराई है, ये सब एलिगेशंस हैं जो कि पॉलिटिकली मोटिवेटेड है। उनके फॉरेन मिनिस्टर को यहाँ पे इंक्लूड करते हुए कहा कि ये सब आप लोग सब पॉलिटिकली मोटिवेटेड कर रहे हैं, आपने श्रेड ऑफ एविडेंस, तिनका भर का भी एविडेंस भारत को नहीं दिया और ऐसे ही हमें पर्सन ऑफ इंटरेस्ट कह दिया। फिर दोस्तों यहाँ पे इंटरव्यू थोड़ी पीछे आती है, कहती है कि अच्छा लेकिन आप इंफॉर्मेशन तो कलेक्ट करते हैं ना, तभी तो आपको पर्सन ऑफ इंटरेस्ट इस Nijjar वाले केस में डाला गया होगा, जैसा मुझे लगता है। वही बोले आपको भी नहीं मालूम है क्यों पर्सन ऑफ इंटरेस्ट मुझे बोला गया है। तो इसी पे आगे बढ़ते हुए कहे कि देखिए जहां तक बात है ना इंफॉर्मेशन गैदरिंग, खलिस्तानीज की बात करते हुए उन्होंने कहा कि मैं पर्सनली नहीं करता। जाहिर सी बात है भाई, वो एम्बेसडर हैं, बड़े ही सीनियर पोस्ट पे बैठे हैं, उनके नीचे बहुत सारे लोग हैं जो ये काम करते हैं। उन्होंने साफ साफ कहा मैं पर्सनली नहीं करता, ना लाइफ में कभी किया है, लेकिन मेरे कोलीग्स करते हैं। उन्होंने कहा क्योंकि ये मेरे नेशनल इंटरेस्ट में है। यहाँ पे खलिस्तानियों की बात करते हुए उन्होंने कहा है, वैसे तो ये कैनेडियन आतंकवादी हैं, लेकिन उनका जो शब्द है मैं उसी को प्रयोग कर रहा हूं। यहाँ पे उन्होंने कहा कि देखिए ये जो खलिस्तानी है ये मेरे देश को तोड़ना चाहते हैं, तो क्या मैं उनके ऊपर नजर नहीं रखूंगा? तो फिर उन्होंने कहा क्या आप ये कोवर्टली करते हैं? उन्होंने कहा कि बिल्कुल भी नहीं, कुछ कोवर्ट ऑपरेशन नहीं है, सब कुछ ओवर्ट है, सबके सामने है, हम न्यूज़पेपर पढ़ते हैं, हम आपकी तरह तो नहीं, हम पंजाबी भी समझते हैं, तो हम पंजाबी में social media में क्या पोस्ट आ रहा है उसको भी मॉनिटर करते हैं और उससे क्या इन्फर करना है हम वो इन्फर करते हैं। आगे बढ़ते हुए उन्होंने कहा कि क्या आप Nijjar की हत्या को कंडेम करते हैं? उन्होंने कहा बिल्कुल करते हैं, कोई भी मर्डर हो रहा है तो उस कंडेमनेबल है, हम कंडेम करते हैं, लेकिन आपके जी सेवन की ही कंट्री है जो दुनिया भर में एक्स्ट्रा जुडिशियल किलिंग करते हैं, तो ये डबल स्टैंडर्ड्स ना आप अपने पास रखिए। आगे बढ़ के उन्होंने कहा कि हम कनाडा को कहते हैं कि हमें एविडेंस है तो दीजिए ताकि इस पूरे मामले के हम बॉटम पे आ सके, आपने कुछ भी नहीं दिया है। आगे बढ़ते हुए वेस्टर्न हिपोक्रेसी को एक्सपोज करते हुए उन्होंने कहा कि वो दिन बीत गए जब वेस्टर्न ग्रुप किसी डेवलपिंग कंट्री पे दबाव डालता था, कहता था कि ये करना है, ये करना है, और हम दौड़ के करते थे, वो दिन बीत गए। हमारा देश रूल ऑफ लॉ से चलता है, आपको एविडेंस देना होगा हमारे ऊपर आरोप डालने के पहले। आपका ट्रूडो कोर्ट क्यों नहीं गया? एविडेंस है तो कोर्ट जाए ना, कोर्ट में अपने कोर्ट में जाए, एविडेंस पेश करे और वहां से कॉन्क्रीट तरीके से आगे बढ़े। लेकिन आपके ट्रूडो ने तो स्वयं एडमिट किया है कि कोई हार्ड एविडेंस नहीं है। इन सब के बाद ट्रूडो और उनकी पूरी टीम के खिलाफ भारत में अविश्वास हो चुका है, मिसट्रस्ट आ चुका है। आगे बढ़ते हुए उन्होंने कहा ये जो खालिस्तानी है ना, ये कैनेडियन नागरिक है, कैनेडियन एसेट्स हैं। क्या कहा सुनिए जरा, ये जो खालिस्तानी एक्सट्रीमिस्ट है, खालिस्तानी टेररिस्ट है, ये CSIS Canadian security intelligence service जो है उनकी, बेसिकली उनकी एक्सटर्नल अफेयर्स की जो इंटेलिजेंस एजेंसी है, वो deep assets हैं खालिस्तानी, उन्हीं के deep assets हैं, ऐसा उन्होंने ctv news पे कह दिया। उन्होंने कहा आपकी जो सरकार है ना ट्रूडो की, वो बेड फेलो है, हम बिस्तर है इन आतंकवादियों के साथ जो भारत के सोवरेनिटी को, टेरिटोरियल इंटीग्रिटी को चैलेंज करते हैं। खालिस्तानी आतंकवादी जो कनाडा से बेस्ड है, ये भारतीय नहीं है, ये कैनेडियन नागरिक हैं। किसी देश को अपने नागरिकों को इनकरेज नहीं करना चाहिए दूसरे देश के सोवरेनिटी, टेरिटोरियल इंटीग्रिटी को अटैक करने के लिए, लेकिन आप कर रहे हैं। हमने 26 डोजियर भेजा है कनाडा को एक्सट्रेडिशन के लिए, आपने एक पे भी काम नहीं किया है। जाते जाते दोस्तों एक धमकी भी दी है, फाइनल ब्लो। उन्होंने कहा इंडिया कनाडा के बीच में जो डील है, इमोशंस में अब इंपैक्ट आ रहा है, यानी कि डील पे प्रभाव तो पड़ेगा। मोस्ट लाइकली स्ट्राइकर जैसे अन्य डील की बात यहां पे की जा रही है। ये जो डील्स हैं इन पर प्रभाव पड़ने वाला है। बाकी उन्होंने कहा हाँ, नॉन पॉलिटिकल बायलैटरल रिलेशन जैसे चल रहे हैं वैसे ही चलेंगे। जो पीपल टू पीपल टाइज हैं वो तो नहीं जाने वाले। इंडियन लोग कनाडा जाते हैं, कैनेडियन लोग भारतीय आते हैं, भारत आते हैं, वो तो चलता रहेगा, वो कहीं नहीं जा रहा। लेकिन हाँ, बिजनेस डील पर तो प्रभाव पड़ेगा। मत भूलिए यही स्ट्राइकर है जो कनाडा में बन के आना था और भारत में इस्तेमाल इसका होना था हमारे आर्म्ड फोर्सेस के द्वारा। ऐसे इस तरफ हम आगे जा रहे थे, लेकिन अब ये ठंडे बिस्तर पे, अगर आप ठंडे बस्ते पर जा चुका है। जी हाँ, इसकी अगर हम बात करें स्ट्राइकर डील मोस्ट लाइकली आगे नहीं बढ़ रहा। तो ये सब दोस्तों हमारे अगर आप देखें तो डिप्लोमेट ने कहा है कनाडा में जाके कनाडा को ही जो उनकी धुलाई हुई है अतुलनीय। मजा आ गया, शायद आपको भी मजा आया हो तो लाइक जरूर कीजिएगा, शेयर करना ना भूलें। इसके सिवा याद रखिए चौबीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में आपके लिए हम UPSC सीएसई का सब्सक्रिप्शन लाए हैं, जिसमें 50% ऑफ है, 9 मंथ तक का फ्री एक्सटेंशन आपको हम दे रहे हैं। आप देख सकते हैं दोस्तों 23 अक्टूबर को ये ऑफर खत्म हो जाएगा। तो इस कीमत पे इतना कुछ आपको मार्केट में कहीं नहीं मिलने वाला। अगर आप मार्केट में देखें ना तो इस कीमत पे आपको केवल और केवल मेंस टेस्ट सीरीज मिलती है। हम तो आपको पढ़ा भी रहे हैं, प्रीलिम्स टेस्ट सीरीज भी दे रहे हैं, mains test series with evaluation दे रहे हैं, सीसैट भी इसी में पढ़ा रहे हैं, जीएस भी इसी में पढ़ा रहे हैं, सब कुछ आपको मिल रहा है, लाइव लेक्चर, रिकॉर्डेड लेक्चर सब कुछ मिल रहा है। इंडिया के टॉप एजुकेटर्स आप तक पहुंच रहे हैं। दोस्तों इतना ही नहीं है, अगर आप 12 महीने का लेते 3 महीना एक्स्ट्रा दे रहे हैं चौबीस हजार नौ सौ निन्यानवे में, और 18 महीने का लेंगे 4 महीना एक्स्ट्रा देंगे उनतीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में। आपके लिए कई बैचेस आए हैं, आप देख सकते हैं आगाज 2027 बैच है, वैसे ही आरंभ बैच है जो कि 22 महीने का होगा, आपको हम ये दे रहे हैं। आप देख सकते हैं limited to 1 class daily होने वाला है। इसके सिवा आगाज बैच है जिसपे एनसीईआरटी पे फोकस रखा जाएगा। तो यूज the code KC10, जल्दी से जाएं जाके एनरोल करें। रिपीटर्स बैच है, यदि आपने पहले एग्जाम दिया है और आपको एडवांस प्रिपरेशन अब चाहिए तो उसके लिए आपके लिए स्पेशल बैच हमने बनाया है। इसके सिवा मेरा करंट अफेयर्स का कोर्स है, हफ्ते भर का करंट अफेयर्स हम बस 2 दिन में कवर करते हैं। क्या प्रीलिम्स क्या मेन सब कुछ यहाँ पर कवर होता है करंट अफेयर्स के पर्सपेक्टिव से। तो आप अवश्य जुड़े, इसका फायदा उठाएं। यूज the code KC10, नीचे दिए गए लिंक में जाएं, जाके एनरोल करें। डिस्क्रिप्शन बॉक्स पिन कमेंट में आपको लिंक मिल जाएगा।